नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों की बात करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित तत्वों में से कौन सर्वाधिक यौगिक निर्माण करता है। ठीक है, हमें बताना है कि जो ये तत्व दिए गए हैं इसमें सर्वाधिक यौगिकों का निर्माण कौन सा तत्व करता है। Option A hydrogen, option B carbon, option C nitrogen और ऑप्शन डी ऑक्सीजन। तो इसका जो सही आंसर है वह है कार्बन। ठीक है, तो कार्बन एक ऐसा तत्व है जो कि सबसे ज़्यादा यौगिकों का निर्माण करता है। ठीक है, तो आपको यह याद रखना है, कार्बन का जो सिंबल होता है वह होता है सी। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं है। ठीक है, हमें बताना है कि किसमें कार्बन नहीं है। ऑप्शन ए हीरा, option B graphite, option C कोयला और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह इनमें से कोई नहीं, यानी कि हीरा, ग्रेफाइट और कोयला, इन तीनों में क्या है, इन तीनों में कार्बन उपस्थित है। आगे बढ़ेंगे कि हीरा जो है वह कार्बन का अपरूप है। ग्रेफाइट स्लेटी काले रंग का चिकना चमकदार कार्बनिक पदार्थ होता है, यानी ग्रेफाइट में भी कार्बन होता है। और कोयला एक ठोस कार्बनिक पदार्थ है, यानी कोयले में भी कार्बन होता है, जिसको ईंधन के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। यानी कि हीरा, ग्रेफाइट और कोयला, इन तीनों में कार्बन होता है। आगे बढ़ेंगे कि ग्रेफीन होता है। ठीक है, हमें बताना है कि जो ग्रेफीन होता है वह क्या होता है। ऑप्शन ए कार्बन की मिश्र धातु, ऑप्शन बी कार्बन का नैनो प्रतिरूप, ऑप्शन सी कार्बन का समस्थानिक और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है कि कार्बन का नैनो प्रतिरूप, जो ग्रेफीन होता है वह कार्बन का नैनो प्रतिरूप होता है। ठीक है, तो ग्रेफीन जो है एक अणु की मोटाई वाली सामान्य कार्बन की एक पतली परत है, जिसका प्रयोग नैनो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में किया जाता है। ठीक है, तो नैनो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में ग्रेफीन का प्रयोग किया जाता है, जो कि एक अणु की मोटाई वाली सामान्य कार्बन की पतली परत है। आगे बढ़ेंगे कि पेंसिल का लेड है। ठीक है, हमें बताना है कि जो हमारी पेंसिल होती है उसमें जो लेड होता है वह किस चीज़ का बना होता है। जैसे हमारी पेंसिल होती है तो उसमें जो हम यहाँ देखते हैं तो लेड काय का बना होता है। Option A graphite, option B charcoal, option C lamp black और ऑप्शन डी कोयला। तो इसका जो सही आंसर है वह है ग्रेफाइट, यानी जो पेंसिल होती है और पेंसिल का जो लेड होता है वह ग्रेफाइट का बना होता है। ग्रेफाइट होता है विद्युत का सुचालक। आगे बढ़ेंगे कि ग्रेफाइट एवं हीरा दोनों ही कार्बन के अपरूप हैं। ठीक है, ये हम सबसे पहले जानते हैं कि जो ग्रेफाइट है, हीरा है, यह दोनों ही कार्बन के अपरूप हैं। हीरा सबसे कठोर होता है जबकि ग्रेफाइट हीरे से मुलायम होता है और ग्रेफाइट का प्रयोग पेंसिल के लेड बनाने में किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे कि कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है। हमें बताना है कि कार्बन की सबसे ज़्यादा मात्रा किसमें होती है। ऑप्शन ए ढलवां लोहा में, ऑप्शन बी पिटुआ लोहा में, ऑप्शन सी स्टील में और ऑप्शन डी मिश्र धातु में। तो इसका जो सही आंसर है वह है ढलवां लोहे में। ठीक है, तो जो कार्बन की सबसे ज़्यादा मात्रा होती है वह होती है ढलवां लोहा में। आगे बढ़ेंगे कि भारी मशीनों के उपयोग के लिए स्नेहक कौन सा है। ठीक है, तो भारी भारी मशीन होती हैं उसमें स्नेहक के रूप में किसको उपयोग में लाया जाता है ये हमें बताना है। Option A bauxite, option B phosphorus, option C graphite और ऑप्शन डी सिलिकॉन ऑयल। तो इसका जो सही आंसर है वह है ग्रेफाइट। ठीक है, यानी ग्रेफाइट का जो प्रयोग किया जाता है वह भारी मशीनों के उपयोग के लिए स्नेहक के रूप में किया जाता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्न में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं। ठीक है, शुष्क बर्फ किसे कहते हैं ये हमें बताना है। ऑप्शन ए निर्जलित बर्फ, ऑप्शन बी पहाड़ों पर पड़ी बर्फ, ऑप्शन सी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड और ऑप्शन डी ठोस कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इसका जो सही आंसर है वह है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, शुष्क बर्फ कहलाती है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो ठोस ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ या शुष्क हिम कहा जाता है। ठीक है, इसी को हम शुष्क बर्फ बोलते हैं या शुष्क हिम के नाम से जानते हैं। और यह गर्म करने पर सीधे ही गैस में परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, सीधे गैस बन जाती है और इसका उपयोग आइसक्रीम निर्माण में तथा प्रभावकारी शीतलक के रूप में किया जाता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित अधातुओं में कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है। ठीक है, हमें बताना है कि जो ये अधातु दी गई है इसमें कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है। Option A sulphur, option B selenium, option C bromine और ऑप्शन डी फास्फोरस। तो इसका जो सही आंसर है वह है सिलीनियम। ठीक है, तो सिलीनियम जो है वह विद्युत का मंद चालक नहीं है। आगे बढ़ेंगे कि विद्युत का चालन धात्विक गुण है। ठीक है, तो विद्युत का चालन किसका, किन का गुण है? यह धातुओं का गुण है। किसी वर्ग में नीचे की ओर जाने पर धात्विक प्रगति बढ़ती है तथा किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण घटता है। अतः उपर्युक्त सर्वाधिक विद्युत चालक सिलीनियम है। सिलीनियम एक अधातु है और भूरा सिलीनियम एक अर्धचालक है। यह अंधेरे की अपेक्षा प्रकाश में विद्युत का अच्छी प्रकार चालन करता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्न में से किसमें कार्बन मिलता है। ठीक है, हमें बताना है कि कार्बन किसमें मिलता है। Option A lignite, option B tin, option C चांदी और ऑप्शन डी लोहा। तो इसका जो सही आंसर है वह है लिग्नाइट। ठीक है, लिग्नाइट में हमें कार्बन मिलता है।
आगे बढ़ेंगे कि लिग्नाइट जो है यह एक प्रकार का कोयला होता है और इसमें कार्बन उपस्थित रहता है। कोयले के खनिजों को कार्बन के प्रतिशत के आधार पर मुख्यतः चार प्रकारों में बांटा गया है, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, सब बिटुमिनस और लिग्नाइट। ठीक है, यह चार प्रकार के कोयला होते हैं। Thank you दोस्तों, इस प्रकार के वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।